नमस्कार दोस्तों, pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर Mahipal Singh Rathore और आज इस lecture में मैं आपके साथ चर्चा करूंगा भारत और यूनाइटेड स्टेट्स के बीच में बढ़ती रक्षा साझेदारी में एक इंपॉर्टेंट कदम के बारे में। तो हाल ही में इंडिया और यूएस के बीच में टू प्लस टू मीटिंग हुई थी, यानी कि हमारे विदेश और रक्षा मंत्री अमेरिका के विदेश और रक्षा मंत्री के साथ मुलाकात करते हैं। इस मीटिंग में कई इंपॉर्टेंट निर्णय लिए गए, जिनमें से एक ये भी था कि अब US Navy के जहाज भारत के शिपयार्ड्स में आकर रिपेयर हो सकते हैं, यहां पर उन्हें मेंटेन किया जा सकता है। This is a big deal for Indian navy as well as United States navy. तो इसकी पूरी हम डिटेल्स जानेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले pathfinder चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इन टेलीग्राम चैनल्स पर आपको लेक्चर्स के पीडीएफ मिल जाएंगे। रविवार सुबह ग्यारह बजे मेगा कॉम्बैट आ रहा है। इस मेगा कॉम्बैट में बहुत सारे अट्रैक्टिव प्राइसेस हैं। तो देखिए, यूजुअल कॉम्बैट में स्कॉलरशिप्स जीतने को मिलती हैं, वो तो यहाँ पर है ही। इसके अलावा आप लैपटॉप, आईपैड्स जैसे कई अट्रैक्टिव गिफ्ट्स यहाँ जीत सकते हैं। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, फर्स्ट कमेंट में, इसे जरूर ज्वाइन करें। Pathfinder current affairs test series हमने स्टार्ट करी है फॉर ऑल द एस्पिरेंट्स जिनको current affairs पढ़ना तो आता है लेकिन उसके क्वेश्चंस को सॉल्व नहीं कर पाते। तो देखिए, कंटेंट आपको मिल जाएगा बहुत जगह हमारे लेक्चर्स के माध्यम से भी, लेकिन आप अपने आप को टेस्ट कैसे करेंगे? तो ये टेस्ट आप हर शनिवार को ले सकते हैं, शाम पाँच बजे होता है। पच्चीस क्वेश्चन होंगे इसमें, वीकली current affairs रहेंगे और यहाँ पर जो टॉप करेगा उसे हम अपने नोट्स फ्री में दे रहे हैं। तो Unacademy के सारे नोट्स, जीएस के static notes plus current affairs की मैगजीन सब्सक्रिप्शन आपको फ्री में मिल जाएगा। तो हाल ही में भारत और अमेरिका ने यह तय किया है कि भारत के शिपयार्ड्स को, Indian Shipyards को अमेरिकन नेवी के जहाज़ों को रिपेयर और मेंटेन करने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। Two plus two ministerial meeting Washington में हुई थी और उसमें ही ये फोटोग्राफ आप देख सकते हैं, जिसमें हमारे विदेश मंत्री श्री एस जयशंकर और रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह यहाँ पर हैं एंड यूनाइटेड स्टेट्स के उनके काउंटर पार्ट्स यहाँ पर खड़े हैं। तो इसके बाद जो स्टेटमेंट आया था, जॉइंट स्टेटमेंट, उसमें ये बात इन्होंने कही कि to enhance defence industrial cooperation in the naval sector, both sides have agreed to explore possibilities of utilizing the Indian shipyards for repair and maintenance of the ships of the US Maritime Sealift Command to support the mid-voyage repair of US naval ships. इसका क्या मतलब है? मैरीटाइम सी लिफ्ट कमांड क्या है? देखिए, ये एक संगठन है जो US Navy को सुचारू रूप से चलाए जाने के लिए, रिप्लेनिश करने के लिए काम करता है। रिप्लेनिश यानी कि मान लीजिए कि कोई उनका जहाज़ खराब हो जाता है, उसमें कुछ प्रॉब्लम है, तो उसमें सही समय पर पार्ट्स पहुंचे, सही समय पर सही उपकरण पहुंचे और पूरा सपोर्ट रहे मेंटेनेंस का, वो इस कमांड का काम है। मिलिट्री सी लिफ्ट कमांड इसे कहते हैं। तो जितने भी ट्रांसपोर्ट शिप्स हैं वो भी इसी के अधीन ऑपरेट करते हैं। तो US Navy का मिलिट्री सी लिफ्ट कमांड बहुत बड़ा है। In fact US Navy is the largest navy in the world. China काफ़ी तेज़ी से उनके नज़दीक पहुंच गया है, बट स्टिल अभी भी US Navy सबसे ज़्यादा शक्तिशाली है और सबसे बड़ी है नेवी है और पूरी दुनिया में ये ऑपरेट करती है। It's a ब्लू वाटर नेवी, तो ये दुनिया के कई ओशंस में अपने आप को बेस करके मैनेज करते हैं, केवल यूनाइटेड स्टेट्स के आसपास इनके ऑपरेशंस नहीं चलते। तो military sealift command को ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि जितना भी सी लिफ्ट करना पड़े, ओशन ट्रांसपोर्ट करना पड़े, कई बार उपकरणों को जहाज़ों तक पहुंचाना पड़ता है, ये सारा काम military sealift command करता है। लेकिन इस पूरे मुद्दे में हमारे लिए यानी कि यूपीएससी एस्पिरेंट्स के लिए क्या इंपॉर्टेंट है कि भारत अमेरिका के बीच में रक्षा समझौते या रक्षा साझेदारी किस तरह से पिछले दशकों में आगे बढ़ी है। तो इसमें कुछ इंपॉर्टेंट कदम है, कई इंपॉर्टेंट समझौते हैं जिनके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। तो पिछले 20 सालों में भारत और अमेरिका ने कई इंपॉर्टेंट समझौते साइन किए हैं और इसका फायदा यूएस को भी मिल रहा है और इंडिया को भी मिल रहा है। तो हमारे बीच में जो चार मेजर एग्रीमेंट हुए हैं उनके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। First was general security of military information agreement 2002। इसमें यह तय किया गया कि भारत और यूएस के आर्मीज और नेवीज आपस में अगर कोई इंटेलिजेंस है तो उसे शेयर करेंगे। किसी आतंकवादी के बारे में, कोई आतंकवादी संगठन के बारे में कोई जानकारी है तो इस तरह की इंफॉर्मेशन शेयर करी जा सकती है। Second, LEMOA, this is very important, logistics exchange memorandum of agreement 2016 में ये साइन हुआ था। LEMOA एक पहला कदम था जो यूएस और भारत की डिटेल्ड रक्षा साझेदारी को आउटलाइन करता है। देखिए, दोनों देश वैसे काफी नजदीक आ रहे हैं पिछले 20 सालों से, लेकिन यूएस इस तरह के एग्रीमेंट केवल उन देशों के साथ साइन करता है जिन पर उन्हें पूरा भरोसा है, जिनके साथ उन्हें ये श्योरिटी है कि कल को ये हमारे दुश्मन देशों के साथ मिलकर लड़ाई में नहीं शामिल हो जाएंगे। तो ये लिखा हुआ कहीं नहीं है, बट ये अंडरस्टूड है। तो LEMOA साइन करना यूएस के और इंडिया के रिलेशंस में एक बहुत बड़ा स्टेप था। तो LEMOA में क्या कहा जाता है, लॉजिस्टिक्स का इस्तेमाल कर सकते हैं एक दूसरे के लॉजिस्टिक्स का, यानी कि मिलिट्री बेस और उसमें एयरपोर्ट्स हो गए, नेवल डॉकयार्ड्स हो गए, इनका इस्तेमाल हो सकता है फॉर रिपेयर्स एंड रीसप्लाई। यहां से हमले नहीं कर सकते। तो मान लीजिए कि अगर अफगानिस्तान में यूएस एयरफोर्स को कोई बम गिराना है तो उसके लिए हम अपने इंडियन एयरफोर्स के बेस को उन्हें नहीं दे सकते हैं। तो भारत की धरती से कोई भी यूएस एयरफोर्स का एयरक्राफ्ट उड़ान भरकर अफगानिस्तान में बम गिराकर नहीं आएगा, क्योंकि हमने केवल रिपेयर और रीसप्लाई के लिए उन्हें ये जगह दी है, ना कि किसी देश पर हमला करने के लिए। फिर उसके बाद आता है COMCASA, communications compatibility and security agreement. इसको लेकर अभी काफी चर्चा भी चल रही थी। तो जैसा कि नाम आपको ये बता रहा है कि कम्युनिकेशंस कॉम्पैटिबिलिटी, इसका क्या मतलब है? देखिए, दोनों देश की नेवी, आर्मीज अलग-अलग कम्युनिकेशन इक्विपमेंट, फ्रीक्वेंसीज और डिफरेंट टेक्नोलॉजीज इस्तेमाल करती हैं। तो ये दोनों देशों के बीच में सुचारू रूप से कम्युनिकेशंस हो सके जब भी जरूरत पड़े, उसके लिए ये आपस में तालमेल बिठाएंगे। मान लो भविष्य में कोई ऐसी जंग है जिसमें भारत और अमेरिका साथ मिलकर लड़ रहे हैं, उस लड़ाई में इंडियन शिप्स और यूएस शिप्स आपस में कम्युनिकेट कैसे करेंगे? उनके बीच में अगर कोई डिटेल्ड कम्युनिकेशंस है, and it's not just about radio communications, और भी बहुत तरह के कम्युनिकेशंस होते हैं, तो उनको एक पेज पर लाने के लिए ये communications compatibility and security agreement sign किया गया। इसमें इनफैक्ट हमारा ज्यादा फायदा है, यूएस का कम है, क्योंकि हमें कई ऐसी एडवांस टेक्नोलॉजीज यूएस के पास जो मौजूद हैं वो हमारे पास भी अब अवेलेबल हो गई हैं बिकॉज ऑफ दिस. ठीक है, तो कम्युनिकेशंस कॉम्पैटिबिलिटी हमारे लिए ज़्यादा फायदेमंद है बजाय यूएस के। इनफैक्ट यूएस इसको साइन करने से पहले थोड़ा एप्रीहेंसिव था, क्योंकि अमेरिका क्या है कि बहुत नई टेक्नोलॉजीज डेवलप करता है और वो आर्मी के लिए डिप्लॉय करता है, नेवी आर्मी सभी के लिए। तो उन्हें डर था कि कहीं हमारा ये नया टेक्नोलॉजी बाहर भारत को लीक हो जाएगा तो प्रॉब्लम हो सकता है, दूसरे देशों तक पहुंच सकता है, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं है। So this has been very much beneficial for India. Next was BECA, basic exchange and cooperation agreement, 2020 में साइन हुआ है। ये लेटेस्ट रक्षा समझौता है, स्ट्रैटेजिक एक ट्रीटी है, दोनों के बीच में साइन हुई है। दोनों देशों ने तय किया है कि हम maps, nautical and aeronautical charts, commercial and unclassified imagery आपस में शेयर करेंगे। तो यहाँ पर बहुत सारा डेटा है, कई तरह का डेटा है जो आपस में शेयर किया जाएगा और इसमें भी भारत का काफ़ी फायदा है, क्योंकि अगेन अमेरिकी नेवी जो है उसके पास ये ज़्यादा डिटेल्ड जानकारी या डेटा अवेलेबल रहता है। तो ये indian navy के लिए खास करके बहुत ज़्यादा फायदेमंद एग्रीमेंट है, basic exchange and cooperation agreement BECA. तो ये चार एग्रीमेंट्स के बारे में आपको अच्छे से जानकारी होनी चाहिए। मेंस में कभी अगर सवाल आता है तो इन चारों को मेंशन कीजिए, इन पर इंडिविजुअली भी सवाल आ सकता है, तो हम कोशिश करेंगे कि इन पर इंडिविजुअल एक एक वीडियो लेकर आएं। अगर आप ऐसा चाहते हैं तो कमेंट में जरूर मेंशन कीजिएगा। और जब भी इंडिया यूएस रिलेशंस की बात आती है तो इनको मेंशन आपको करना ही है। तो अब ये नया एग्रीमेंट जो हुआ है ये बेसिकली किसके अधीन है? LEMOA के अधीन ही है। This is under logistics exchange memorandum of agreement. तो साइन तो हमने 2016 में ही कर लिया था, लेकिन उसको प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट अब किया जा रहा है, तो उसके बारे में इन्होंने एक डिटेल्ड आउटलाइन दी है। So this agreement is expected to boost India US defence trade. कैसे? अमेरिकन शिप्स इंडिया के शिपयार्ड्स में आएंगे, हमें यहाँ पर बिजनेस मिलेगा। तो इंडिया में बहुत सारे शिपयार्ड्स हैं, पब्लिक सेक्टर हैं, प्राइवेट हैं, तो उन सभी में मेनली पब्लिक सेक्टर जो है, नेवी के खुद के डॉकयार्ड्स भी हैं कुछ, उनमें अगर अमेरिकन शिप्स आते हैं तो उनमें रीफिटिंग्स या फिर कोई भी मेंटेनेंस एक्टिविटी है तो उससे ऑफकोर्स हमारी इकोनॉमी को बूस्ट मिलता है, हमारे शिपयार्ड्स को उससे प्रॉफिट मिलेगा। और इससे यूएस को क्या फायदा है? देखिए, यूएस इंडो पैसिफिक रीजन में अपना दबदबा कायम करना चाहता है, क्योंकि उसे चाइना को काउंटर करना है। अब चाइना को काउंटर करना है तो उसके जहाज कंटिन्यूसली इस एरिया में ऑपरेट करते हैं, लेकिन उन्हें रिपेयर्स मेंटेनेंस के लिए वापस यूएस जाना पड़ता है। इतना दूर जाने की बजाय अब वो इंडिया में ही ये सारा काम कर सकते हैं। इस डील का एक और फायदा ये रहेगा कि अभी तक यूएस जो हम पर दबाव बनाता था कि आप रशिया के साथ अपने रक्षा समझौते कम कीजिए, थोड़ा उसमें हम पर दबाव कम होगा, क्योंकि अभी इंडिया यूएस का कॉपरेशन बढ़ेगा तो हम यूएस को कह सकते हैं ना कि आप देखिए हम आपके साथ बढ़ा रहे हैं कॉपरेशन, और रशिया के साथ धीरे धीरे कम हो रहा है, ये सच्चाई है। अभी भी काफी हद तक हमारी रक्षा खरीद रशिया से ही होती है, but it is going down gradually और यूएस के साथ लगातार बढ़ रही है। So it will be beneficial for India US relations in that way. और वैसे रशिया पर अपनी निर्भरता कम करना भारत की मजबूरी है, क्योंकि रशियन इक्विपमेंट और इंडियन इक्विपमेंट में कॉम्पैटिबिलिटी धीरे धीरे खत्म होती जा रही है। हम ज़्यादातर जो सोवियत टेक्नोलॉजी वाली मशीन्स हैं या एयरक्राफ्ट्स हैं वो खरीद रहे थे, तो वो टेक्नोलॉजी अब काफ़ी आउटडेटेड हो चुकी है और इंडियन सिस्टम्स जो अगले कुछ साल में हम अक्वायर करेंगे उसमें यूएस के उपकरण ज़्यादा हैं। तो यूएस के उपकरण रशियन सिस्टम्स के साथ इतना अच्छा काम नहीं करते। मान लो हवाई जहाज़ है रशियन, लेकिन उस पर हम मिसाइल लोड करना चाहते हैं अमेरिकन, तो वो इतने अच्छे से काम नहीं करेगी, तो उसमें कॉम्पैटिबिलिटी के इश्यूज हैं। तो धीरे धीरे हम यूएस की तरफ अगर अपना झुकाव करते हैं तो वो टेक्नोलॉजी वाइज इंडिया के लिए काफ़ी बेहतर है। अब देखिए इसका फ़ायदा क्या होगा, मैं आपको एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल के साथ बताता हूँ। 1996 में ताइवान स्ट्रेट्स में एक बहुत बड़ा इशू हुआ था। तो ताइवान स्ट्रेट कहाँ है? ताइवान और चाइना के बीच में। तो ये थर्ड ताइवान स्ट्रेट क्राइसिस कहलाता है। इसके पहले दो और हुए थे। तो चाइना ने ताइवान को धमकाने की कोशिश करी थी। उस समय यूनाइटेड स्टेट्स ने अपने बड़े बड़े जहाजों को यूएसएस निमिट्स भेज दिया था इन्होंने, which was one of the largest ships at that time. तो USS Belleau Wood, O'Brien, McClusky, USS Nimitz, चार बड़े कैरियर्स को इन्होंने भेजा था ताइवान स्ट्रेट में चाइना को धमकाने के लिए या चाइना को डराने के लिए। ओके, और इससे चाइना ने अपना जो मिसाइल प्रोग्राम था और ताइवान पर हमला करने की जो उनकी कोशिश थी वो पूरी तरह से खत्म हो गई। मिसाइल प्रोग्राम भी उन्होंने काफ़ी अपना टोन डाउन कर लिया। हालांकि ये नाइनटीन नाइंटीज़ की बात है, तब चाइना इतना बड़ा सुपर पावर नहीं था इकोनॉमिक और मिलिट्री। अब उसके बाद चाइना की इकोनॉमी बहुत बढ़ चुकी है, it is much more than, not much more but yes a little more than US right now. तो उन्होंने अपनी नेवी और मिलिट्री को भी उसी अनुपात में डेवलप किया है। तो आज चाइना अमेरिका को टक्कर दे सकता है। So China is threatening to take America's throne as the most important और the powerful nation in the world. ये एक सच्चाई है और यूएस इसको रोकना चाहता है, इसीलिए उसे भारत जैसे देशों की जरूरत है, भारत की सहायता की आवश्यकता है। और ये ताइवान वाला जो इशू है ये लगातार न्यूज़ में बना रहता है, तो इसकी डिटेल्स आपको हमेशा पता होनी चाहिए। एक रीसेंट डेवलपमेंट अभी बता देता हूँ कि यूएस के सेनेटर्स यानी कि वहाँ के पार्लियामेंट के सदस्य अभी अभी ताइवान की विजिट पर गए हैं और चाइना ने धमकाया था यूएस को कि मत जाना वहाँ पर, लेकिन फिर भी ये पहुँच गए हैं। और नेटो पार्टनर्स जो हैं ये सब अगर इकट्ठा हो जाएं और चाइना को थ्रेटन करें तो चाइना के लिए बहुत प्रॉब्लमेटिक हो सकता है। In a long drawn war of attrition China को काफ़ी नुकसान होगा। लेकिन ऐसा अभी सिनेरियो कुछ नज़र आ नहीं रहा है। अगर होगा तो हम इस पर lecture ज़रूर बनाएंगे। टेलीग्राम चैनल से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। मेरी एक स्पेशल क्लास आ रही है, it will be a live class जिसमें आप मुझसे कुछ भी पूछ सकते हैं। You can ask me any doubts. ये क्लास हो रही है 19 अप्रैल को शाम 7 बजे। इसका लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में मिल जाएगा। इस क्लास को जरूर ज्वाइन करें। current affairs की तैयारी कैसे करनी है ये मैं आपको बताऊंगा। अगर आईएएस एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो देश के बेस्ट एजुकेटर्स से आप लाइव पढ़ सकते हैं Unacademy प्लेटफॉर्म पर। यहाँ पर हमारा जो पूरा प्लेटफॉर्म है it is tailor made for you to crack this exam, IAS exam. तो इसके लिए हम बेस्ट तरीकों से आपको फीडबैक देते हैं। क्लासेस एकदम हाई क्वालिटी की होती हैं। प्लस और आइकॉनिक दो प्रकार के सब्सक्रिप्शन है। दोनों ही सब्सक्रिप्शन में आपको 10% डिस्काउंट मिलेगा अगर आप महिपाल कोड का इस्तेमाल करते हैं तो। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में आपको वन ऑन वन मेंटरिंग मिलेगी, ऑप्शनल की क्लासेस भी अवेलेबल हैं। ये सभी कोर्सेज ईएमआई ऑप्शन पर अवेलेबल हैं। ईएमआई, डिस्काउंट्स, कितने कोर्स की वैलिडिटी आपको बेस्ट मिलनी चाहिए, ये सब जानकारियां आपको इस हेल्पलाइन नंबर पर मिल जाएंगी। वर्किंग आवर्स में इस पर कॉल कीजिए सुबह 10 से 6 बजे के बीच में, आपको ये लोग असिस्ट करेंगे अच्छे से। This number is specially for my learners, my students, 7825860095। इस नंबर पर आप कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। Modern History का कोर्स लाइव प्लस प्लेटफॉर्म पर इस वक्त ऑनगोइंग है, लिंक नीचे पहले कमेंट में है, इसको भी ज्वाइन कीजिए अगर आपको कोई डाउट्स हैं हिस्ट्री में, लाइव क्लासेस में हम बेहतर इंटरेक्ट करते हैं, इसमें आप जुड़ सकते हैं। हर हफ्ते नए बैचेस स्टार्ट होते हैं प्लस प्लेटफॉर्म पर, जिसमें हिंदी, इंग्लिश और इंग्लिश तीनों भाषाएं शामिल हैं। हमारा एक all India prelims mock test आ रहा है ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल को, जो ऑफलाइन भी होगा। इसको ऑफलाइन आप दिल्ली में दे सकते हैं, डिटेल्स आपको इसकी मिल जाएंगी वेबसाइट पर। तो अगर आप ऑफलाइन में शामिल होकर देते हैं, आपको एक रियल वाला एक्सपीरियंस चाहिए ऑफलाइन वाला, so you can go and join this test series over there. Unacademy lite, जो हमारी 2022 के प्रीलिम्स के एग्जाम के लिए ऑनलाइन Test Series है, ये आपको बहुत मदद करेगी। You can join this. Last mile program is to help interview aspirants, ज़रूर इसमें शामिल होइए। देश के बेस्ट और टॉप ब्यूरोक्रेट्स यहाँ पर आपको ग्रिल करेंगे और इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर करेंगे। Unacademy store is now open in Jaipur and Delhi, you can go visit it. Thank you very much, have a great day.